बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत होंगे। तो आज हम स्टार्ट करेंगे lesson नंबर ट्वेंटी थ्री जिसका टॉपिक है कल्चर एंड चेंज। ये टॉपिक हम lesson number twenty two में भी पढ़ चुके हैं, अब हम उसी को कंटिन्यू करेंगे। इसमें हम कुछ चीज़ें पढ़ेंगे, जिसमें से पहली चीज़ है एकल्चरेशन। एकल्चरेशन एक्चुअली जो है ना, कल्चरल डिफ्यूज़न की ही एक स्पेशलाइज्ड फॉर्म है। इसमें ये होता है कि आप जो है ना किसी दूसरे के कल्चर को अडॉप्ट कर लेते हो, ठीक है। इसकी एग्जांपल मैं आपको इस तरह से दूंगी कि आप जैसे यूरोप में जाते हो, ठीक है, पा, कोई पाकिस्तानी जा रहा है किसी बाहर के मुल्क गया है, ठीक है, फॉर एग्ज़ाम्पल अमेरिका या यूरोप गया है, ठीक है। अब यहाँ से वो गया है, वहाँ जाके वो उन्हीं के ड्रेसिंग स्टाइल को कॉपी करेगा, ठीक है। यहाँ वो उर्दू लैंग्वेज या पंजाबी लैंग्वेज बोल रहा था, लेकिन वो वहाँ जाके इंग्लिश लैंग्वेज बोलने की कोशिश करेगा या उसको आती होगी तो वो इंग्लिश लैंग्वेज बोलेगा। उसके बाद वो अगर यहाँ पे उसकी ट्रेडिशन या कुछ भी रिवायात या जो भी हम लोग कहते हैं ना, जो हमारी सेलिब्रेशंस होती हैं या जो भी, वो यहाँ पे उसकी डिफरेंट होगी, लेकिन जब वो वहाँ जाएगा तो वो सारी चीज़ों को अडॉप्ट करेगा, उनके लैंग्वेज को अडॉप्ट करेगा, उनके आइडियाज़, उनकी थिंकिंग के वो किस चीज़ के बारे में किस तरह सोचते हैं, ये सब कुछ जब वो अडॉप्ट करेगा तो इसको हम कहते हैं एकल्चरेशन। एकल्चरेशन जो है वो सबसे बड़ी वजह उसकी है क्लोनलाइजेशन। फॉर एग्ज़ाम्पल एक कॉलोनी में अब डिफरेंट कल्चर्स के लोग रह रहे हैं, ठीक है, तो वो एक दूसरे के कल्चर को अडॉप्ट करेंगे। सेकंड चीज़ है culture in inter relations. Culture inter relation से एक एमसीक्यू आ सकता है कि change in one part of a cultural is likely to bring about change in other parts of the given culture, ठीक है। ये एम सी क्यूज़ आ सकते हैं कि ये जो है ना स्टेटमेंट लिखी होगी तो ये क्या है, कल्चरल इंटर रिलेशन है, एकल्चरेशन है या व्हाट इस तरह से ये एम सी क्यूज़ आ सकते हैं। सेकंड है रिएक्शन टू चेंज। अब two set of opposing forces, मतलब जब कल्चरल के कल्चर के अंदर एक चेंज आता है ना तो दो तरह की फोर्सेस होती हैं। जो एक होती है वो तो उस चेंज को एक्सेप्ट करती है, लेकिन जो दूसरी फोर्स होती है वो उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करती। फॉर एग्ज़ाम्पल एक पर्सन है वो इकोनॉमिक गेन के लिए या ज़्यादा पैसे कमाने के लिए या मोर एफिशिएंट वेज़ के लिए एक चीज़ को अडॉप्ट करता है, ठीक है? लेकिन उसी वक्त जो दूसरा पर्सन है ना, उसको इस चीज़ का थ्रेट होता है कि ये मेरे मुकाबिल आ जाएगा, तो वो उस चीज़ को अपोज़ करता है। तो ये दो अपोजिंग फोर्सेस होती हैं, एक जो उस चीज़ को पॉजिटिवली सोचती है और एक जो है वो नेगेटिवली सोचती है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे barriers to cultural change. Society can maintain their cultural boundaries through the exclusive use of language, food, clothing. Next MCQs इसमें आ सकता है कि cultural boundaries include, cultural boundaries में क्या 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 इंक्लूड होता है, वो है cultural values, cultural customs, language and eating taste. तो ये हमारा एक बहुत छोटा सा लेक्चर था जिसके बारे में हमने दो तीन चीज़ों के बारे में पढ़ा और ये हमने पहले ही पढ़ा हुआ था। तो आप लोग इस चीज़ को फोकस करें कि कुछ भी इम्पोर्टेंट नहीं है। pastpapers में से जो आता है ना, वो आपके लिए कुछ भी इम्पोर्टेंट नहीं है। आपके लिए जो इम्पोर्टेंट है वो हैं हमारे हैंड आउट्स, ठीक है। हमने अगर अपने हैंड आउट्स को अच्छे से रीड कर लिया, एक एक चीज़ को एक दफ़ा पढ़ भी लिया, हमारी आंखों से गुजर गई और वो अगर पेपर में आ जाता है तो हमारे माइंड में ना थोड़ा सा एक स्केच रह जाता है कि हाँ हमने ये चीज़ पढ़ी तो वो हम कर लेते हैं। लेकिन बहुत बार ऐसा होता है कि हम जो pastpapers की तैयारी करते हैं, pastpapers प्रिपेयर करते हैं, उसमें वो चीज़ें नहीं होती जो पेपर में आ जाती हैं, ठीक है। तो आप हैंड आउट्स जो हैं वो लाजमी पढ़ें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें। थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।